Welcome to my YouTube channel SM medical knowledge. दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel SM medical knowledge में। दोस्तों क्या आप भी बहुत ज़्यादा परेशान हैं अपने बढ़े हुए वजन को लेकर? आपका वजन बहुत ज़्यादा बढ़ गया है और इसी के साथ साथ में आपका पेट भी बाहर आ गया है और आप इस बढ़े हुए वजन को लेकर के और बढ़े हुए पेट को लेकर के बहुत ज़्यादा परेशान है, बहुत ज़्यादा आपका मन दुखी है। दोस्तों घबराइए नहीं, आज की इस वीडियो में हम लेकर के आए हैं एक ऐसे कैप्सूल, एक ऐसा कैप्सूल कि आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे जो इस तरह की समस्याओं को, जो आपका बढ़ा हुआ वजन है, जो बढ़े हुए पेट है दोस्तों, उसको काट कर आपके जो पेट होता है उसमें जो एक्स्ट्रा फैट होता है उसको काट कर आपको स्लिम ट्रिम बनाता है। दोस्तों आपके वजन को भी बहुत ही ज़्यादा जल्दी कम करता है, बहुत ही अच्छा कैप्सूल है। दोस्तों उस कैप्सूल के बारे में जानने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, यदि आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। चलिए दोस्तों जान लेते हैं उस कैप्सूल के बारे में। उस दोस्तों उस कैप्सूल के बारे में जानने से पहले आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है, यदि आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। और दोस्तों साथ ही बेल आइकन दबाकर इसे ऑल पर क्लिक करें, इससे हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहेगी, क्योंकि इस चैनल पर हम आपको इस तरह की जानकारी देते रहते हैं। चलिए दोस्तों जान लेते हैं उस कैप्सूल के बारे में। उस कैप्सूल का नाम है orlistat capsule. दोस्तों यह जो orlistat capsule होता है, orlistat सिर्फ साल्ट नेम होता है। दोस्तों इस साल्ट नेम होता है। इस तरह के जो ब्रांड है, इस तरह की जो ब्रांड है दोस्तों, मार्केट में अलग अलग ब्रांड नेम से आपको यह मिल, मिल जाएगा। दोस्तों आप किसी भी कंपनी का खरीद सकते हैं। दोस्तों यह जो orlistat capsule होता है यह दो स्ट्रेंथ में मार्केट में अवेलेबल होता है। यह 60 mg और 120 mg की स्ट्रेंथ में यह आपको मार्केट में अवेलेबल हो जाएगा। दोस्तों आपको कौन सा लेना है यह आपकी कंडीशन पर डिपेंड करता है। दोस्तों यदि आप orlistat capsule को ऑनलाइन खरीदना चाहते हैं, amazone से खरीदना चाहते हैं, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां जाकर आप खरीद सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ते हैं। जो व्यक्ति इस कैप्सूल का यूज करता है, इस कैप्सूल को लेता है, उसको कुछ नियमों का पालन करना जरूरी होता है, तभी जाकर इस कैप्सूल का अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। दोस्तों जो व्यक्ति इस कैप्सूल को ले रहा है, जो पेशेंट इस कैप्सूल को ले रहा है, उसको थोड़ा सा अपने खाने में जो खाना खाते हैं, जो डाइट होती है, उस पर थोड़ा कंट्रोल करना चाहिए। जो ऑयली फास्ट फूड वगैरह होते हैं, जो फैट बढ़ाने वाले भोजन होते हैं दोस्तों, उन उनको अवॉइड करना चाहिए, उन पर प्रतिबंध लगा देना चाहिए और नियमित रूप से आप उस पेशेंट को एक्सरसाइज करते रहनी चाहिए। दोस्तों एक्सरसाइज में रनिंग वगैरह, टहलना, सुबह शाम टहलना या जिम वगैरह, उसको लगातार एक्सरसाइज करनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है, तभी जाकर जो कैप्सूल लेता है, जो व्यक्ति कैप्सूल ले रहा है, तब जाकर के बहुत ही ज़्यादा इसका अच्छा रिजल्ट मिलता है। उसका वजन बहुत ही तेज़ी से कम होने लगता है और वह बहुत ही ज़्यादा जल्दी स्लिम ट्रिम बन जाता है। दोस्तों यह कैप्सूल जो होता है, यह कैप्सूल सिर्फ उन्हीं व्यक्तियों को दिया जाता है, उन्हीं पेशेंट को दिया जाता है जिसका जो वजन है, जिसका जो फैट है दोस्तों बहुत ज़्यादा मात्रा में बढ़ा हुआ होता है। उसमें कहने की बात यह है दोस्तों, उसमें ज़्यादा अच्छे से काम करता है जिसका वजन बहुत ही ज़्यादा बढ़ा हुआ होता है, उसमें ज़्यादा अच्छे से काम करता है। दोस्तों इसी के साथ में जान लेते हैं यह कैप्सूल जो होता है किस पेशेंट को नहीं दिया दिया जाना चाहिए। बहुत सारे ऐसे पेशेंट होते हैं कि यह कैप्सूल उनको यूज़ नहीं करना चाहिए। दोस्तों उसके बारे में जान लेते हैं। इसमें नंबर एक पर आता है, यदि कोई लेडी प्रेग्नेंट है, प्रेग्नेंट लेडी को यह कैप्सूल यूज़ नहीं करना चाहिए। और नंबर दो, यदि किसी पेशेंट को या किसी मरीज को या किसी व्यक्ति को गॉल ब्लैडर से संबंधित कोई या इससे जुड़ी हुई संबंधित कोई समस्या है, कोई बीमारी है दोस्तों, उस पेशेंट को भी यह कैप्सूल नहीं लेना चाहिए। नंबर दो पर आता है दोस्तों ब्रेस्ट, नंबर तीन पर आता है ब्रेस्ट फीडिंग जो मदर होती है, जो ब्रेस्ट फीड करा रही है, उस तरह की पेशेंट को भी, उस तरह की मरीज को भी यह कैप्सूल नहीं लेना चाहिए। और नंबर नेक्स्ट बात कर लेते हैं, यदि किसी पेशेंट को किडनी में या लीवर में कोई प्रॉब्लम होती है या किडनी में कोई स्टोन वगैरह होता है दोस्तों, उस तरह के पेशेंट को भी यह कैप्सूल नहीं लेना होता है, नहीं लेना चाहिए। दोस्तों यदि आप इस कैप्सूल को फिर भी लेते हैं तो दोस्तों अपने डॉक्टर के कंसल्टेशन के बाद ही लेना चाहिए। दोस्तों एक मैं पर्सनली एडवाइस आपको दूंगा, जब आप अपने डॉक्टर के पास जाते हैं, किसी भी बीमारी का इलाज कराने जाते हैं दोस्तों, उस समय आपको दो चीज़ों का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए। दोस्तों उस समय यदि आपको अलग और समस्याएं हैं या अलग किसी तरह की और कोई समस्याएं हैं, किसी तरह की कोई भी प्रॉब्लम है, लीवर, किडनी या पेट से रिलेटेड, स्किन से रिलेटेड, वह सभी समस्याएं अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। दोस्तों उसी के आधार पर डॉक्टर उसी तरह की दवाई देते हैं जिससे आपको कोई नुकसान ना हो। दोस्तों यदि आप जिस बीमारी का यूज़, जिस बीमारी का ट्रीटमेंट कराने गए हैं उससे अलग भी आपका किसी बीमारी का ट्रीटमेंट चल रहा है, कोई medicine आप ले रहे हैं दोस्तों, उस चीज़ को भी डॉक्टर से कभी नहीं छुपाना चाहिए, उस चीज़ को भी डॉक्टर को बताना चाहिए, तभी जा कर के आप अच्छे से इलाज ले पाते हैं और डॉक्टर आपको ठीक कर पाते हैं। इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में, इस कैप्सूल को यदि कोई पेशेंट लेता है उसको क्या साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकते हैं, क्या साइड इफ़ेक्ट उसको हो सकते हैं। दोस्तों यदि हम साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात करें तो उस जो पेशेंट इसको लेता है उसके स्टूल का कलर चेंज हो सकता है, ब्लैक हो सकता है या येलोइश कलर का हो सकता है या बहुत ही ज़्यादा चिकनापन में उस तरह का स्टूल हो सकता है। दोस्तों इसी के साथ में पेट में दर्द उसको हो सकता है या पेशाब करने में थोड़ा सा दबाव हो सकता है, पेशाब करने की बहुत ही ज़्यादा जल्दी हो सकती है, या जो पोटी करने बार बार जाना पड़ सकता है। इस तरह के एक दो चार साइड इफेक्ट हैं दोस्तों जो कभी किसी किसी पेशेंट में देखने को मिलते हैं। दोस्तों यदि आपको इससे अलग कोई डिजायरेबल साइड इफेक्ट देखने को मिलता है या आपको साइड इफेक्ट कोई इससे अलग कोई साइड इफेक्ट दिख रहा है तो आप इस कैप्सूल का रोककर इस यूज इसका यूज़ रोककर अब तुरंत अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें ताकि वह फर्दर ट्रीटमेंट आपको दे सके, यह कंटिन्यू करना है या नहीं करना है। इस तरह के जो भी यदि आपको अलग इससे साइड इफेक्ट देखने को मिलते हैं। दोस्तों अब बात कर लेते हैं इस कैप्सूल को कैसे लेना होता है, how to take this capsule. दोस्तों जो orlistat capsule होता है यह आपको मार्केट में दो एम जी में आपको मिल जाता है, 60 एम जी और 125 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में यह आपको मार्केट में मिल जाएगा। दोस्तों जो अभी हम बात कर लेते हैं 60 एम जी के बारे में। दोस्तों जो 60 एम जी होता है यह आपको वन कैप्सूल टीडीएस डोज में लेना होता है, यानी कि एक कैप्सूल खाना खाने के बाद सुबह दोपहर शाम यह लेना होता है। दोस्तों मैं डोज के बारे में आपको सलाह दूंगा। डोज कोई भी होती है दोस्तों, डॉक्टर अपने अपने अनुभव के आधार पर किसी भी दवाई की डोज सेट करते हैं दोस्तों, इसलिए किसी भी medicine को लेते समय या लेने से पहले अपने डॉक्टर से कंसल्ट जरूर करें। तो कर लेते हैं हम इसके डोज के बारे में, हाउ टू टेक. दोस्तों इसको कैसे लेना होता है, कितनी डोज में लेना होता है और कितने समय तक इस कैप्सूल को लेना होता है। दोस्तों यदि हम इसके बारे में बात करें, इसकी डोज के बारे में बात कर लेते हैं। इसके orlistat 60 M G capsule को वन कैप्सूल टीडीएस यानी कि सुबह दोपहर शाम खाना खाने के बाद यह आपको एक एक कैप्सूल लेना होता है। दोस्तों यदि हम इसके बारे में बात करें, इसके ड्यूरेशन के बारे में, तो यह आपको थ्री टू सिक्स मंथ तक लेना होता है। दोस्तों यह आपको यदि शुरू के जो तीन महीने होते हैं उसमें आपको इम्प्रूवमेंट दिखाई नहीं देता है, जो आपका फेट है वह घटता हुआ नज़र नहीं देता है, तो दोस्तों आप इसको बंद कर सकते हैं, अपने डॉक्टर से कंसल्ट ले सकते हैं। दोस्तों जैसे कि हमने वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था कि जो इस कैप्सूल को लेता है उस उस पेशेंट को बहुत ज़्यादा अपने डाइट पर ध्यान देना चाहिए और इसी के साथ में उसको नियमित तौर से रेगुलर यानी कि रेगुलर एक्सरसाइज करते रहना चाहिए, तभी जा कर के इस कैप्सूल का बहुत ही अच्छा रेस्पॉन्स आपको मिलता है। दोस्तों जब आपको इस कैप्सूल को लेते हैं तो अपना खाना, ये जो डाइट होती है, जो फास्ट फूड वगैरह होता है, उसको कम कर देना चाहिए और जो नॉर्मल आप खाना लेते हैं उसमें से भी आधा खाना कर देना चाहिए। दोस्तों यदि एग्जाम्पल के तौर पर यदि हम आपको बताएं, यदि आप एक टाइम में दो रोटी खाते हैं तो दोस्तों आपको एक कर देनी चाहिए, तभी जाकर के यह कैप्सूल आपका बहुत ही अच्छे से काम करता है। दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। यदि आपका orlistat capsule से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं किसी एक ऐसी नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।